नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंटरस्टिंग वीडियो में दोस्तो अगर आप सभी IPL और वर्ल्ड कप के फैन हो ज़रूर से वीडियो को लाइक किजिए क्योंकि आप सभी के लिए जो है एक और IPL की न्यूज लेके आ रहा हूँ तो सब्सक्राइब ही कि जल्दी सब्सक्राइब भी कर लिए तो चलिए बात कर लेते हैं क्या ख़बर निकलके आ रही है IPL 2019 और वर्ल्ल कप 2019 को लेके जो विराट कोली है उन्होंने फर्स्ट वन डे से पहले एक इंटर्व्यू दिया उसके अंदर उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि किसी भी खिलाडी का चैंज जो है वर्ल्ल कप स्कॉर्ड में नहीं होगा उसके IPL के पर्फॉर्मेंस को देखते हुए दोस्तों जो कोली ने ऐसा भी का अगर IPL में कोई खिलाडी एक दो मैच में अच्छा पर्फॉर्मेंस कर देता है तब जो है उसको डायरेक्ट वर्ल्ल कप में एंटरी नहीं मिलेगी उसको जो है पहले अपने आपको साबित करना पड़ेगा एक्जामपल के तोर पे हम ले लेते हैं अमबती राइडू को राइडू का जो फॉर्म था IPL में बहुत अच्छा था चन्नाई के लिए ओपनिंग करते हुए राइडू ने एक सांदार खेल दिखाया जिसका नतीजा यह हुआ कि राइडू को जो है वन डे में नमबर 4 प बना है कि वर्ल्ड कप खेलने वाले एकी नहीं एक है दिनेश कार्तिक दूसरे है रिसब पंथ यह दोनों खिलाडी जो है आई पील में बहुत अच्छा पर्फॉर्मेंस किये थे इसका मुकाबला यह हुआ कि रिसब पंथ को जो है वन डे और टीन डे मौका मिला दिनेश क कोली से पूछा गया कि यह दोनों खिलाडियों में से कौन सा खिलाडी इंग्लैंड जाएगा वर्ल्ड कप खेलने तो इसके पर जो है विराड कोली ने कुछ भी बयान नहीं दिया उन्हों जो है अभी इसको सस्पेंस रखा हुआ है क्योंकि उस्तों इंडिया के पास जो ह उनका वर्ल्ड कप में जाना फिक्स है लेकिन अगर बस एक दो मैच में चलते है ऐसे में उनका वर्ल्ड कप खेलना थोड़ा सा मुश्किल दिखाई पड़ता है तो यह था विराड कुली का बयान कि आई पील के परफॉर्मेंस से जो है उनको वर्ल्ड कप के स्कॉर्ड च गल्ते है